नमस्कार दोस्तों, आप सबका एक बार फिर से हमारे YouTube channel पर हार्दिक स्वागत। मैं आपका दोस्त विवेक गोगना हाजिर हूं आज एक बार फिर से एस्ट्रोलॉजी से रिलेटेड ही चर्चा करने के लिए। और आज की जो चर्चा रहने वाली है हमारी वो है कि आने वाला नया साल 2022 कन्या लगन के जातकों के लिए कैसा रहने वाला है। नया साल का सबको बेसब्री से दोस्तों इंतजार भी होता है कि नया साल अपने साथ क्या क्या हमारे लिए लेकर आ रहा है। हालांकि समय हमेशा एक सा नहीं रहता, लेकिन समय से पहले घटनाओं को जान लेना हमारे अंदर उस समस्या से लड़ने की क्षमता जरूर विकसित कर देता है। आप में से कई ये जानने के लिए उत्सुक होंगे कि साल 2022 में कन्या लगन वालों का कैरियर हो या फाइनेंस की स्थिति हो, संतान पक्ष हो, मैरिड लाइफ हो, लव लाइफ हो, व्यापार हो, नौकरी हो, कैसा रहने वाला है। ऐसे ही कई सवालों के जवाब देने के लिए हम लेकर आए हैं आप दोस्तों के लिए वार्षिक राशिफल कन्या 2022। नया साल 2022 में दोस्तों चार बड़े ग्रहों का राशि परिवर्तन भी होने जा रहा है। वैसे तो हर ग्रह के राशि परिवर्तन का जो प्रभाव है सारी कायनात पर पड़ता है, लेकिन इन चार बड़े जो ग्रह गुरु, शनि, राहु, केतु हमारे मानव जीवन को काफी ज्यादा प्रभावित करते हैं और इनके प्रभाव का जहां सभी पर जीवन जो है प्रभावित होगा, वहीं कन्या लगन के जो जातक है उनके भी या कैरियर हो, एजुकेशन हो, लव लाइफ हो, मैरिड लाइफ हो, संतान पक्ष, व्यापार हो, फाइनेंस हो, नौकरी हो, इन सबको वो प्रभावित करेंगे। तो सबसे पहले तो जानते हैं कि इनका राशि परिवर्तन कब कब होने जा रहा है। 12 अप्रैल 2022 को सबसे पहले राहु केतु का राशि परिवर्तन होगा। राहु अभी आपके नाइन्थ भाव और केतु आपके थर्ड भाव में चल रहे हैं। राशि परिवर्तन करने के बाद राहु आपके एट्थ भाव में और केतु आपके सेकंड भाव में अपना सफर शुरू करेंगे। इसके दो दिन बाद ही सबसे बड़ा ग्रह गुरु, जो अभी आपके सिक्स्थ भाव में है और राशि परिवर्तन करने के बाद आपके सेवंथ भाव अपनी मीन राशि में वो आ जाएंगे। और इसके बाद 29 अप्रैल 2022 को शनि जो है, जो अभी आपके फिफ्थ भाव मकर राशि में चल रहे हैं और राशि परिवर्तन करने के बाद आपके सिक्स्थ भाव जहां उसकी अपनी ही मूल त्रिकोण राशि कुंभ है वहां आ जाएंगे। वहां कुछ देर रुकने के बाद जुलाई में ही 12 जुलाई के आसपास वो फिफ्थ भाव मकर राशि में वापस दोबारा चले जाएंगे। रही बात बाकी के चार ग्रहों की, पूरे साल ये अपना राशि परिवर्तन करते रहेंगे। और रही बात चंद्र महाराज की, तो ये सवा दो दिन एक राशि में रुकते हैं, उसके बाद अपना राशि परिवर्तन कर लेते हैं। कन्या लग्न के जातकों के लिए बात करें 2022 की, तो कैरियर, आर्थिक स्थिति या प्रेम और पारिवारिक जीवन की दृष्टि से काफी अच्छा रहने वाला है। इस साल ऐसी कठिनाइयां आपके जीवन में आ सकती हैं जिससे आप आत्मविश्वास और अपने स्किल से निपटने में सफल होंगे। साथ ही साल आपके आसपास जो पूरा साल है वो पॉजिटिव एनर्जी का संचार होता रहेगा। साथ ही आपको अपनी मेहनत का इस साल 2022 में पूरा फल भी प्राप्त होगा।
तो चलिए जानते हैं विस्तार पूर्वक कि आने वाला 2022 का जो नया साल है वो कन्या लगन वालों के लिए कैसा रहने वाला है। लेकिन इससे पहले आप सब दोस्तों से, मित्रों से कहना चाहूंगा, खासकर उन दोस्तों से जो पहली बार हमारे इस YouTube चैनल पर आए हैं, कि यदि आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज कर लीजिए। नोटिफिकेशन बेल का बटन दबाना ना भूलिए। जो भी वीडियो हम अपलोड करें यूट्यूब पर, चाहे वो वैदिक एस्ट्रोलॉजी हो या फिर केपी कस्पल इंटरलिंक थ्योरी के केस स्टडी हो, आप उन्हें मिस ना करिए। और यदि आपकी कोई क्वेरी हो तो आप दिए हुए इस व्हाट्सअप नंबर पर हमें मैसेज कर सकते हैं, लेकिन फीस एप्लीकेबल रहेगी। दोस्तों सबसे पहले बात करेंगे आपके हेल्थ के बारे में। हेल्थ की बात करें, साल 2022 की शुरुआत करने लगने वालों के लिए कुछ नरम रह सकती है, क्योंकि साल की शुरुआत से 14 अप्रैल तक के समय गुरु बृहस्पति जो है आपके लगन से सिक्स भाव में रहे। वहीं 12 अप्रैल 2022 के बाद राहु आपके एट्थ भाव में मेष राशि में आ जाएंगे और सूर्य के नक्षत्र से अपनी यात्रा शुरू करेंगे। सूर्य आपके चार्ट में ट्वेल्थ भाव का स्वामी है। इसके कारण आपको सिर दर्द, तनाव या आंखों में या आंखों से जुड़ी कुछ समस्या जो है उनका सामना करना पड़ सकता है। इसके अलावा उनतीस अप्रैल से 12 जुलाई तक जहां शनि आपके सिक्स भाव में रहेंगे, वहीं 12 जुलाई में जो शनि है वो वापस आपके मकर राशि फिफ्थ भाव में चले जाएंगे। और वहीं दूसरी ओर गुरु जो बृहस्पति हैं आपके सेवंथ भाव में, जो कि आपके लिए मारक भाव भी है और बाधक भाव भी है, में गोचर करते हुए साल के आखिर तक इन्हीं भावों में रहने वाले हैं। और ये स्थिति आपकी हेल्थ के लिए अच्छी रहेगी। क्यों अच्छी रहेगी जबकि वो बाधक भी है और मारक भी है? क्योंकि मीन राशि में दोस्तों तीन नक्षत्र पड़ते हैं, एक गुरु का, एक शनि का, एक बुध का। लेकिन गुरु जो है 14 अप्रैल के बाद ज्यादातर पूरा साल जो है वो शनि के नक्षत्र पर गोचर करेंगे और नक्षत्र स्वामी शनि आपके ट्वेल्थ बारह जुलाई के बाद आपके फिफ्थ भाव, जो कि अच्छी हेल्थ का भाव है और हेल्थ रिकवरी का भाव है, वहां पर वो पूरा साल गोचर करेंगे। तो देखा जाए तो कुल मिलाकर इस साल जो राहु है आपको जहां कुछ हेल्थ समस्याएं दे सकता है, वहीं यही राहु कुछ बनते कामों को बिगाड़ने वाला भी रहेगा, जिसके कारण आपको मानसिक परेशानी हो सकती है। लेकिन किसी बड़ी हेल्थ समस्या से आपको दो चार नहीं होना पड़ेगा, क्योंकि गुरु जहां आपके सेवंथ भाव में बैठकर लगन को दृष्ट करेगा, वही गुरु ज्यादातर शनि के नक्षत्र पर रहेगा और शनि आपके चार्ट में फिफ्थ भाव में, जो कि अच्छी हेल्थ का और अच्छी हेल्थ रिकवरी का भाव है, वहां पर वो जुलाई से लेकर पूरा साल गोचर करेगा। अब बात करते हैं मैरिड लाइफ और लव लाइफ। चौदह अप्रैल तक का समय कन्या लगन के जातकों के लिए मैरिड लाइफ हो या फिर लव लाइफ हो, कुछ समस्या दे सकता है। इस दौरान आप अपने जीवन साथी के साथ मधुर संबंध बनाने में असफल रहेंगे, क्योंकि आपके सेवंथ भाव का स्वामी जो गुरु है आपके लड़ाई और वाद विवाद के सिक्स्थ भाव में रहेगा। इस दौरान आप अपने जीवन में कुछ तनाव का भी अनुभव कर सकते हैं। लेकिन इसके बाद जब चौदह अप्रैल से गुरु अपना गोचर करते हुए आपके लगन से सेवंथ भाव में विराजमान होंगे, जहां वे इस स्थिति में साल के आखिर तक रहेंगे और वहीं शनि देव भी आपके लगन से फिफ्थ भाव में रहेंगे और देवगुरु बृहस्पति भी शनि के ज्यादातर नक्षत्र पर ही रहेगा। तब शनि और गुरु की आपके लगन में ये स्थिति जो है मैरिड लाइफ हो या लाइफ लाइफ हो, मैं आपको जो पॉजिटिव परिणाम देने में मदद करेगी, क्योंकि ये वो समय होगा जब आप अपनी मैरिड लाइफ के खूबसूरत पलों का आनंद लेते दिखाई देंगे। इस दौरान आपको अपने जीवन साथी की मदद से अच्छा मुनाफा हो सकता है। साल के अंत तक आप अपने जीवन साथी के साथ कहीं घूमने या किसी ट्रिप पर जाने की प्लानिंग भी बना सकते हो। इस समय आप अपने रिश्ते को मजबूती दे पाएंगे। वहीं दूसरी ओर बात करें प्रेमी जातकों की, तो प्रेमी जातकों को इस साल 12 जुलाई के बाद अपनी लव लाइफ में अपार सफलता मिल सकती है। और वहीं यदि आप शादी करने का विचार कर रहे हैं तो आपके लिए 12 जुलाई के बाद का समय जो है अधिक पौष्टिक दोस्तों रहने वाला है। बात कर लेते हैं आपके संतान पक्ष के बारे में। संतान पक्ष की बात करें तो साल 2022 एवरेज रूप से शुभ रहने वाला है। साल की शुरुआत में आप अपने बच्चों को लेकर कुछ निराश हो सकते हैं। इस दौरान उनको कुछ हेल्थ समस्या का सामना करना पड़ सकता है, लेकिन अप्रैल के बाद का समय सुख विश्वास के अनुकूल रहेगा। साथ ही यह समय आपकी दूसरी संतान के लिए बेहद शुभ रहने वाला है। दूसरी संतान जो है उसका भाव जो है वो सेवंथ भाव होता है, और वहां पर मैंने जैसे कहा कि अप्रैल में जो देवगुरु बृहस्पति हैं वो सेवंथ भाव में अपनी मीन राशि में आ जाएंगे। वह अपने जो आपकी दूसरी संतान है अपने काम के क्षेत्र में वो सफल होंगे। यदि आपके बच्चे विवाह योग्य उम्र के हैं तो इस साल उनकी शादी भी हो सकती है। यदि यहाँ पर जो एक बात कहने वाला हूं वो ये है कि कुछ लोगों को अपने बच्चों के विरोध का भी सामना करना पड़ सकता है। आपको अपने बेटे के साथ थोड़ी परेशानी उठानी पड़ सकती है। मुमकिन हो तो अपने परिवार के सदस्यों के साथ किसी भी तरह का वाद विवाद ना करें। अप्रैल के बाद अपने बच्चों को ज्यादा से ज्यादा समय दें। उनको, आपको उनके साथ बातचीत करने की सलाह भी दी जाती है, नहीं तो आपको इसके कुछ नेगेटिव परिणाम भी भुगतने पड़ सकते हैं या बच्चों की नाराजगी उठानी पड़ सकती है। यदि कन्या लगन के स्टूडेंट हायर एजुकेशन प्राप्त करने के इच्छुक हैं तो इस दौरान आपको किसी अच्छे यूनिवर्सिटी या कॉलेज में एडमिशन मिल सकती है। बात कर लेते हैं आपके पारिवारिक लाइफ के बारे में। दोस्तों 14 अप्रैल 2022 तक गुरु का आपके लगन से सिक्स्थ भाव में रहने के कारण यह समय पारिवारिक जीवन के लिए उत्साहजनक नहीं रहने वाला। घर परिवार में शांत अशांति की वजह जो वृद्धि है वो देखने को यहाँ पर मिल सकती है। साथ ही इस समय गुरु आपके परिवार में कोई अनचाहा विवाद भी करा सकते हैं, जिसके कारण आपको अपने पारिवारिक जीवन में सुख की कमी जो है महसूस हो सकती है। इसके अलावा 29 अप्रैल के बाद राहु और केतु की स्थिति भी आपके लिए खास अनुकूल नहीं रहने वाली, क्योंकि इस दौरान केतु आपके लगन में लगन से सेकंड भाव में होते हुए परिवार के सदस्यों के बीच कुछ तीखी बहस या विवाद का कारण बन सकता है। हालांकि 14 अप्रैल के बाद सेवंथ भाव में गुरु का होने वाला गोचर आपके पारिवारिक जीवन में शांति प्रेम स्थापित करने में कुछ आपकी मदद जरूर करेगा। इसके बाद ही मतलब 14 अप्रैल से साल के आखिर तक परिवार के सदस्यों के बीच जो नजदीकियां या भाईचारा में जो वृद्धि है वो देखने को मिल सकती है। अब बात करें आपके शिक्षा के बारे में। कन्या लगन के जातकों के लिए साल की शुरुआत से अप्रैल तक का समय जो है वो एवरेज रह सकता है शिक्षा के दृष्टिकोण से, क्योंकि अप्रैल तक गुरु बृहस्पति आपके लगन से सिक्स्थ भाव में स्थित होंगे और फिर 14 अप्रैल के बाद वे अपना गोचर कर, करते हुए आपके लगन से सेवंथ भाव में प्रवेश कर जाएंगे, जिसके कारण अप्रैल के बाद स्टूडेंट्स अपनी स्टडी में अच्छा प्रदर्शन करते हुए सफलता प्राप्त करेंगे। क्योंकि इस समय ये साल के आखिर तक गुरु की उपस्थिति आपके सेवंथ भाव में होगी, इसलिए आपको पढ़ाई लिखाई में अपना कौशल दिखाना या परीक्षा में अच्छे अंक या ग्रेड प्राप्त करने में मदद मिल सकती है।
खासतौर से साल के आखिर तक गुरु की यह स्थिति स्टूडेंट को सबसे अधिक उत्तम फल देने वाली होगी। इसके साथ ही अप्रैल से जुलाई तक जो कर्म फलदाता शनि का आपके लगन से सिक्स्थ भाव में होने वाला गोचर भी स्टूडेंट जो है उनको शिक्षा में इच्छा अनुसार जो है सफलता देने में मददगार रहेगा। ये वो समय होगा जब आपकी पहले की मेहनत जो है अब रंग लाएगी और आपके द्वारा किए गए हर प्रयास में शनि अनुकूल फल देंगे। अब बात करते हैं कन्या लगन वालों के कैरियर की। दोस्तों कैरियर की बात करें तो कन्या लगन के लिए साल का जो पहला महीना यानी जनवरी में जब मंगल देव का धनु राशि में प्रवेश होगा और इस दौरान वे आपके कार्य क्षेत्र के टेंथ भाव को दृष्ट करेंगे, तो इसके परिणाम स्वरूप नौकरी पेशा या व्यापारी दोनों ही जातक अपने कैरियर में उन्नति पाने में सफल होंगे। इसी के साथ साल 2022 की शुरुआत से अप्रैल तक कर्म फलदाता शनि आपके लगन से फिफ्थ भाव मकर राशि में और गुरु आपके सिक्स्थ भाव में रहेंगे। इसके कारण कुछ जातकों को अपनी नौकरी में संतोषजनक परिणाम प्राप्त करने में कष्ट हो सकता है। साथ ही इस समय आपके जो कार्यस्थल पर आपके सीनियर अधिकारियों के साथ संबंधों में तनाव की स्थिति भी देखने को मिल सकती है। वहीं कई जातकों को इस दौरान सबसे अधिक काम का अतिरिक्त जो दबाव है झेलने के कारण भी मानसिक तनाव मिलने की संभावना रहेगी। लेकिन 14 अप्रैल 2022 के बाद गुरु आपके सेवंथ भाव में अपनी मीन राशि में मूव हो जाएंगे और फिर वह साल के आखिर तक उसी स्थिति में रहेंगे। साथ ही 29 अप्रैल से 12 जुलाई 2022 तक शनि देव भी आपके लगन से सिक्स्थ भाव में गोचर करेंगे और इससे आपको नौकरी में कई अनुकूल और नए अवसर जो है मिलने के योग बनेंगे। ऐसे में आपको इस समय का जो है उत्तम लाभ उठाने और मेहनत जारी रखने की आपको सलाह दी जाती है। कन्या लगन वालों के पास जिनके पास नौकरी नहीं, उनके लिए भी यह समय जो है काफी अच्छा रहने वाला है। उनको इस समय दौरान अच्छी और मन मुताबिक नौकरी मिल सकती है। वहीं कुछ कन्या लगन के जातकों के मन में नौकरी बदलने का विचार उत्पन्न हो सकता है। हालांकि आपको इससे जुड़ा कोई भी फैसला लेते समय दोस्तों विशेष सोच विचार करने की आपको सलाह दी जाती है। अप्रैल से सितंबर के मध्य नौकरी में कोई बड़ा बदलाव आने का योग भी बन रहा है। वहीं गुरु और शनि की थर्ड भाव पर दृष्टि यात्राओं का योग भी बना रही है। इसके साथ ही खास तौर से सितंबर से नवंबर के बीच आपके जो कार्य क्षेत्र के भाव के स्वामी बुध का इस समय अपने मित्र ग्रह की राशि में होना नौकरी पेशा जातकों को अपने वरिष्ठ अधिकारियों या बॉस से अपने संबंध बेहतर करते हुए कार्य क्षेत्र पर सम्मान प्राप्त करने में सक्षम बनाएगा, जिससे उन्हें फ्यूचर में प्रमोशन भी मिल सकती है। साल के आखिर के महीने आपके कैरियर में कई महत्वपूर्ण बदलाव जो है हो सकते हैं। दोस्तों बात कर लेते हैं व्यापार की। व्यापार की बात करें तो कन्या लगन वाले व्यापार से संबंधित जातक जो हैं अच्छे लाभ की उम्मीद कर सकते हैं। साल 2022 के पहले कुछ महीने यानी जनवरी से अप्रैल के आखिरी तक व्यापार के विस्तार के लिए आपको कड़ी मेहनत करने की आवश्यकता पड़ेगी। नए कारोबार की शुरुआत करने वाले जातकों के लिए यह साल काफी अच्छा साबित हो सकता है। यदि आप मन मुताबिक परिणाम प्राप्त करना चाहते हैं तो इस साल कड़ी मेहनत आपको करनी पड़ेगी। व्यापार में जो अवैध गतिविधियों से बचने की आपको कोशिश करनी चाहिए, क्योंकि राहु आपके एट्थ भाव में होगा, इससे आपको कोई बड़ा नुकसान उठाना पड़ सकता है। साल के मध्य में आपको अपने व्यापार को मजबूत बनाने के कुछ नए अवसर मिल सकते हैं, इसलिए इनका भरपूर उपयोग करें। साल का आखिरी समय भी व्यापार को विस्तार करने का एक शानदार समय दोस्तों साबित हो सकता है। आप अपने व्यापार को नए तरीकों और रणनीति के साथ चलाने में सफल होंगे। मार्केटिंग से जुड़े कामों में सफलता मिलेगी। बड़े इन्वेस्टमेंट के लिए भी आने वाला साल 2022 अच्छा रहने वाला साबित हो सकता है कन्या लगन के जातकों के लिए। अब बात कर लेते हैं लास्ट में आपकी आर्थिक स्थिति के बारे में। साल की शुरुआत से अप्रैल तक का समय आपकी आर्थिक स्थिति के लिहाज से एवरेज रहने वाला दोस्तों, क्योंकि इस दौरान गुरु आपके सिक्स्थ भाव में स्थित होंगे। लेकिन 14 अप्रैल 2022 का जो समय है आपकी आर्थिक स्थिति में काफी अच्छा एक पॉजिटिव बदलाव लेकर आएगा। खास तौर से 29 अप्रैल से 12 जुलाई 2022 के दौरान शनि आपके सिक्स्थ भाव में गोचर करेंगे। इससे आपको धन लाभ, आमदनी में वृद्धि के साथ साथ अच्छा मुनाफा मिलने के भी योग बनेंगे, क्योंकि ये वो समय होगा जब गुरु सेवंथ भाव अपनी ही मीन राशि में अपना गोचर करेंगे। इससे आपको अपनी सभी आर्थिक समस्या तंगी से निजात पाने में मदद मिलेगी। खास बात यह कि आप साल 2022 के आखिर तक अच्छा धन लाभ प्राप्त करने में पूरी तरह सफल होंगे। आपके लगन से गुरु की यह अनुकूल स्थिति के कारण आप अपने खर्चों पर लगाम लगाने और अच्छा धन प्राप्त करते हुए धन सेविंग करने में भी सफल रहेंगे। तो दोस्तों ये थी जानकारी की कैसा रहने वाला है आने वाला नया साल 2022 कन्या लगन के जातकों के लिए, और हमारी शुभकामनाएं भी आप दोस्तों के साथ हैं। और इसी के साथ जल्दी ही मिलते हैं एक और नई जानकारी को लेकर। तब तक के लिए दोस्तों नमस्कार।